पाठ आठ। पाठ प्रश्नों का निर्दोष व्यवहार को पिघला देता है। कान जादू कहा जाता है। बच्चों के रूप में रहते हैं। उनकी ईश्वरीय संगीत हो में ताई का कठ बालक के असीम हो जाता है। उसमें ममता और सोरे मारने लगता है।
ताऊ जी हमें रेलगाड़ी ला दोगे?
कहते हुए एक पंचवर्षीय बालक बाबू रामजी दास की ओर दौड़ा। बाबू साहब ने दोनों बाहें फैलाकर कहा।
हाँ बेटा, ला देंगे।
उनके इतना कहते कहते बालक उनके निकट आ गया। उन्होंने बालक को गोद में उठा लिया और उसका मुख चूम कर बोले।
क्या करेगा रेलगाड़ी का?
बालक बोला,
उसमें बैठकर बली दूर जाएँगे, हम भी जाएँगे, चुन्नी को भी ले जाएँगे, बाबूजी को न ले जाएँगे, हमें रेलगाड़ी नहीं ला देते, ताऊ जी तुम ला दोगे तो तुम्हें ले जाएँगे।
बाबू।
और किसको ले जाएगा?
बालक क्षण भर सोचकर बोला।
बस और किसी को नहीं ले जाएँगे।
पास ही बाबू रामजी दास की अर्धांगिनी बैठी थी। बाबू साहब ने उनकी ओर इशारा करके कहा।
और अपनी ताई को नहीं ले जाएगा?
बालक कुछ देर तक अपनी ताई की ओर देखता रहा। ताई जी इस समय कुछ चिढ़ी हुई सी बैठी थी। बालक को उनके मुख का यह भाव अच्छा न लगा, अतएव वह बोला।
ताई को नहीं ले जाएँगे।
ताई जी सुपारी काटती हुई बोली, हम्म, अपने ताऊ को ही ले जा, मेरे ऊपर दया रख। ताई ने यह बात रुखाई के साथ कही। बालक ताई के शुष्क व्यवहार को तुरंत ताड़ गया। बाबू साहब ने पूछा।
ताई को क्यों नहीं ले जाएगा?
बालक ने धीरे से कहा।
ताई हमें प्यार नहीं करती।
बाबू साहब ने पूछा।
जो प्यार करे तो ले जाएगा।
बालक को इसमें कुछ संदेह था। ताई का भाव देखकर उसे यह आशा नहीं थी कि वह प्यार करेगी। इससे बालक मौन रहा। बाबू साहब ने फिर पूछा।
क्यों रे, बोलता क्यों नहीं? ताई प्यार करे तो रेल पर बिठाकर ले जाएगा।
बालक ने ताऊ जी को प्रसन्न करने के लिए केवल सिर हिलाकर स्वीकार कर लिया, परंतु मुख से कुछ नहीं कहा। बाबू साहब उसे अपनी अर्धांगिनी के पास ले जाकर उनसे बोले।
लो, प्यार कर लो, ये तुम्हें भी ले जाएगा।
परंतु बच्चे की ताई श्रीमती रामेश्वरी को पति की चुहलबाजी अच्छी न लगी। वह तुनक कर बोली, हम्म, तुम ही रेल पर बैठकर जाओ, मुझे नहीं जाना है। बाबू साहब ने रामेश्वरी की बात पर ध्यान नहीं दिया।
बच्चे को उनकी गोद में बिठाने की चेष्टा करते हुए बोले,
प्यार नहीं करोगी तो फिर रेल में नहीं बैठाएगा। क्यों रे मनोहर?
मनोहर ने ताऊ की बात का उत्तर नहीं दिया। उधर ताई ने मनोहर को अपनी गोद से ढकेल दिया। मनोहर नीचे गिर पड़ा। बाबू साहब ने उसे गोद में उठा लिया, चूम कर प्यार किया। तत्पश्चात उसे कुछ पैसे तथा रेलगाड़ी ला देने का वचन देकर छोड़ दिया। बालक मनोहर भयपूर्ण दृष्टि से अपनी ताई की ओर ताकता हुआ उस स्थान से चला गया। मनोहर के चले जाने पर बाबू रामजी दास रामेश्वरी से बोले।
तुम्हारा ये कैसा व्यवहार है? बच्चे को ढकेल दिया, अगर उसको चोट लग जाती तो?
रामेश्वरी मुंह मटकाकर बोली, "हम्म, लग जाती तो अच्छा होता, क्यों मेरी खोपड़ी पर लाद देते हो? बाबू साहब कुढ़कर बोले।
इसी को खोपड़ी पर लादना कहते हैं।
रामेश्वरी ने कहा, और नहीं तो किसे कहते हैं? तुम्हें तो अपने आगे और किसी का दुख सुख सूझता ही नहीं। न जाने कब किसका जी कैसा होता है, तुम्हें इन बातों से कुछ परवाह नहीं, बस अपनी चुहल से काम है। बाबू साहब बोले।
बच्चों की प्यारी प्यारी बातें सुनकर तो चाहे जैसा जी हो प्रसन्न हो जाता है, मगर तुम्हारा हृदय न जाने किस धातु का बना हुआ है।
रामेश्वरी चिढ़कर बोली, तुम्हारा हो जाता होगा और होने को होता भी है, मगर वैसा बच्चा भी तो हो, पराए धन से भी कहीं घर भरता है। बाबू साहब रहकर बोले।
पराया धन कहा जा सकता है तो फिर धन किसे कहेंगे?
उत्तेजित होकर बोली, बातें बनाना बहुत आता है, तुम चाहे जो समझो, लगती हमारे नहीं तो ये तुम्हारी चराली है। न जाने क्या क्या पूजा पाठ कराते हैं तुम्हें इन बातों से। भाई भतीजों में साहब के मुख पर आया। उन्होंने कहा,
व्रत सब ढकोसला है, वो पूजा पाठ से कभी प्राप्त यह अटल विश्वास है।
कुछ रुआ से स्वर में बोले तो सब चौपश्वास पर ही बैठा रहे। इसी बात की चेष्टा करे कि मूर्ख स्त्री के भी अतएव कुछ उत्तर ना देकर बाबू रामजी दा कपड़े की आढ़त लेन देन भी है, भाई है, उसका नाम दोनों भाई ही घर में रहता है। आयु पैंतीस वर्ष और छोटे भाई कृषि वर्ष के लगभग निसंतान है, संतानें हैं। एक कन्या, कन्या दो वर्ष है। पत्नी रामेश्वरतानहीनता का बढ़ दिन रात सन खुला करती हैं। संतान पर पति का में कांटे की तरह मनुष्य का हृदय बड़ा कैसी ही उपयोगी अंदर वस्तु क्यों ना हो, मनुष्य उसको पराई समझ उससे प्रेम नहीं करती। वस्तु कितनी ही कितनी ही उपयोग कितनी ही सुन उसके नष्ट हो कुछ भी दुख का इसलिए कि वही पराई है, नहीं ही भद्दी हो, हो उसके नष्ट होने दुख होता है।
अपनी चीज़ है। ऐसा भी होता है, पराई चीज़ से प्रेम। ऐसी दशा में मनुष्य उस वस्तु को नहीं छोड़ता। अथवा यह विचार कि वह वस्तु मेरी है, उसे संतोष नहीं होता, प्रेम उत्पन्न होता ममत्व। इन दो दामन का सा है, नहीं किए जा सकते। रामेश्वरी हवा खा रही थीं। देवरानी भी बैठी चे छत पर दौड़ रामेश्वरी उनके इस समय बच्चों का खेलना कूदना मालूम हो रहा था। बाल कमल के उनके नन्हे, उनकी प्यारी प्यारी, उनका चिल्लाना, लौट जाना इत्यादि हृदय को शीतल। सहसा मनो मारने दौड़ा हुई दौड़कर रागिरी उस मनोहर भी दौड़ता है भी ताई की को रामेश्वरी उस समय गईं। उन्होंने उसी प्रकार हृदय से प्रकार वह मनुष्य बच्चों के लिए तरस ने बड़ी सहिष्णुता से किया। उस समय चित मनुष्य उन्हें देखता विश्वास होता उन बच्चों की माता है। बड़ी देर तक ते रहे। सहसा किसी के आने की आहट की माता वहाँ से
मनोहर, ले रेलगाड़ी।
बाबू रामजी दास उनका स्वर सुनते ही रामेश्वरी की गोद से भागे। रामजी को प्यार किया।
गाड़ी दिखाने लगे। ईश्वरी की नींद सी टूट पति को बच्चों में मगन वे तन गईं। बच्चों के प्रति फिर वेश का भाव जाग उठा। गाड़ी देकर बाबू के पास आए और
आज तो तुम बच्चे, इससे मालूम होता है कि तुम उनके प्रति कुछ प्रेम अवश्य
वो पति की यह बात है अपनी कमजोरी पर दुख ही नहीं, अपने वह दुख और उस वाक्य से और कमजोरी पति पर रामजी दास बोले।
अपनी संतान के लिए सोच, यदि तुम इनसे प्रेम कर ही अपनी संतान प्रति बात से प्रसन्नता है कि तुम सीख रही हो।
यह अपने नितांत शुद्ध परंतु व्यंग्य की तीक्ष्ण उन्होंने कुड़ इन आठों पहर आंखों प्यार करने को जी लड़के मारे कलेजा, बाबू साहब ने कर कहा।
अब प्रेम को छिपाना व्यर्थ है।
बाबू रामजी दास उनका स्वर सुनते ही रामेश्वरी की गोद से भागे। रामजी दाढ़ी दिखाने लगे। ईश्वरी की नींद सी टूट को प्यार किया, वे तन गईं। पति को बच्चों में मगन बच्चों के प्रति फिर गाड़ी देकर बाबू द्वेष का भाव जाग उठा।
आज तो तुम बच्चे, इससे मालूम होता है कि तुम
के पास आए और अपनी कमजोरी पर वो पति की यह बात दुख ही नहीं, अपने वह दुख और उस वाक्य से और कमजोरी पति पर। रामेश्वरी अ, मुझे प्रेम करूंगी, तुम ही को आप ही आकर घुसते से कभी कभी अभी परसों खेल दिया, उस पर तुम संकट में पैन न यूं चैन। पत्नी के वाक्य सुनकर उन्होंने कर
न जाने कैसे हृदय खासी बैठी बच्चों को प्यार गिरगिट की तरह रंग बदलने चाहे जो करे तो उछलती है, न जाने में रहता है। यदि मैं होता है तो न कहा कि अब जो कभी उनके गोड़े अपशब्द निकाले तो।
रामेश्वरी ने इसका निक्षोभ तथा को द्वारा निकालने लगी। बाबू रामजी दास का ऊपर बढ़ता जाता था, रामेश्वरी का मात्रा भी बढ़ती प्रायः बच्चों की में कहा सुनी हो जाती। रामेश्वरी को पति ने पड़ते थे। यह देखा कि बच्ची की नजरों से तब उनके हृदय में उठा। उन्होंने सोचा पीछे ये मुद्दे हैं, मुझे हर भला कहा करते हैं, बच्चे ही सब कुछ है, कुछ भी नहीं। इसी व्यतीत हुए।
रामेश्वरी हुई थी। उनके प्रकार के विचार आ रहे और कुछ नहीं, अपने निज की संतान, पति के भाई की संतान इत्यादि के विचार स्वयं प्रतीत होने लगे। ध्यान दूसरी ओर कर टहलने लगी कि मनोहर मनोहर को देखकर और विचार हाथ रखकर खड़ा संध्या का समय था। रंग बिरंगी पतंगे मनोहर कुछ देर देखता और सोच पतंग कटकर उस तो क्या ही आनंद आए। पतंग गिरने की दौड़कर रामेश्वरी और उनकी टांगों में
ताई हमें पतंग मंगा
ने झिड़क कर कहा, ताऊ से मांग जाकर। अप्रतिभ होकर अकने लगा। थोड़ी देर न रहा गया। इस लाड़ में आकर अतः
ताई पतंग मंगे।
इस बार न से रामेश्वरी गया। कुछ देर स्थिर दृष्टि से देखते एक लंबी सांस मन कहा, यदि तो आज मुझ संसार में दूसरी निगोड़ा मरा कि और कैसी प्यार यही जी चाहता है इसे लगा लूँ।
यह सोचकर फेरने ही वाली थी। मनोहर उन्हें देखकर बोला, भी बच्चे की इस बड़ी मधुरता थी।
नहीं मंगवा दोगी तो ताऊ जी
रामेश्वरी का मुख वे उसे जा देखूँ, वो मेरा मनोहर भयभीत हट गया और मित्रों से आकाश को देखने लगा। रामेश्वरी ने सोचा, यह सब ताऊ जी के दुल्हा के बालिश्त भर का लड़का ईश्वर पर बिजली टूटे। आकाश से एक पतंग आई और रामेश्वरी हुई। छज्जे की के चारों ओर चार रामेश्वरी खड़ी थीं, एक द्वार था, जा सकते थे। द्वार पर सटी हुई खड़ी ने पतंग को छज पतंग पकड़ने के छज्जे की ओर चवरी खड़ी देख मनोहर उनके पास से हो गया और उनसे पर खड़ा होकर पत, पतंग छज नीचे घर के एक पैर छज्जे मनोहर ने नीचे और पतंग को देखकर प्रसन्नता आया। वह नीक्रता से घूमा। समय मुंडेर से गया। वह नी, नीचे जाते जाते थो में मुंडेर आ गई कर लटक गया। रामेश्वरी की ओर देखकर चिल रामेश्वरी ने इसे घटना को देखा के लिए रुकी। मुंडेर पर से फिर वह अत्यंत भयभीत नेत्रों से रामेश लाया की आँखों से मन मिली।
अरे।
मनोहर दृष्टि देखकर मुँह को आ गया। कुल होकर मनोहर अपना हाथ बढ़ाया। मनोहर के हाथ था कि मनोहर के छूट गई। रामेश्वरी जी पर गिर पड़ी। शीघ्रता से घूमा। समय मुंडेर से गया। वह नी, नीचे जाते जाते थो में मुंडेर आ गई कर लटक गया। रामेश्वरी की ओर देखकर चिल से घटना को देखा के लिए रुकी। वह अत्यंत भयभीत मुंडेर पर से फिर नेत्रों से रामेश की आँखों से मन मिली। मनोहर मुँह को आ गया। दृष्टि देखकर कुल होकर मनोहर मनोहर के हाथ छूट गई। वह कि मनोहर के रामेश्वरी जी पर गिर पड़ी। कर लटक गया। रामेश्वरी की ओर देखकर चिल से घटना को देखा। थो में मुंडेर आ गई। वह अत्यंत भयभीत मुंडेर पर से फिर के लिए रुकी। नेत्रों से रामेश की आँखों से मन मिली। मनोहर दृष्टि देखकर मुँह को आ गया। कुल होकर मनोहर मनोहर के हाथ छूट गई। जी पर गिर पड़ी। रामेश्वरी।
से घटना को देखा। थो में मुंडेर आ गई। मुंडेर पर से फिर के लिए रुकी। मिली। मनोहर दृष्टि देखकर मुँह को आ गया। कुल होकर मनोहर मनोहर के हाथ की आँखों से मनेत्रों से रामेश वह अत्यंत भयभीत। मूल्य प्रेम और करुणा।